नवरात्रि का पावन पर्व और उसमें भारतीय संस्कृति के ज्योतिर्धर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का प्राकट्य दिवस। ऐसे पावन पर्व पर और ऐसे संकट काल में जब हम कोरोना के भीषण काल से गुजर रहे हैं, पूरे विश्व को कोरोना ने त्रस्त किया है, अपने आगोश में लिया है, ऐसे समय में मुझे लगता है कि कोरोना से करुणा ही हमें बचा सकती है और भगवान श्री राम की करुणा हम सबके साथ में है। ये रामनवमी पक्का मानिए कि भगवान श्री राम का करुणा अवतार हम सबके भीतर हो तो कोरोना टू करुणा हो जाएगा जीवन। एक बात। दूसरी बात, भगवान श्री राम संयम के प्रतीक हैं, समता के प्रतीक हैं, समरसता के प्रतीक हैं। आज हमें संयम दिखाना है। भारत के ऊर्जावान प्रधानमंत्री जी ने एक ही बात कही है कि संयम से रहें, धैर्यपूर्वक रहें, संयम और साहस का परिचय देना है, बेहतर बनना है तो हमें भीतर उतरना है। ये अंतर्मुखी होने का पर्व है। जो अंतर्मुखी होता है ना, वही सुखी रहता है भैया। इसलिए आइए इस पर्व को संयम के पर्व के रूप में मनाएं। कोरोना किसी में कोई अंतर नहीं करता है, किसी रंग का हो, किसी जाति का हो, किसी भेद का हो और किसी धर्म का हो, सारी जातियां, सारे बॉर्डर टूट गए। छोटा हो, बड़ा हो, जवान हो, किसान हो, कोई हो, सबको कोरोना ने अपने पंजों में दबोचा है। फिर पुअर हो या प्रिंस हो, पीएम हो या पियोन हो, या चीफ हो या चौकीदार हो, किसको नहीं दबोचा है उसने, सबको दबोचा है। इसलिए हम सब एक हैं, हम सब एक परिवार हैं। ये जो हमारा ऋषियों ने सूत्र दिया था वो सिद्ध हो रहा है। आओ अपनी संस्कृति को भूल मत जाओ। इस नवरात्रि के पर्व पर घबराओ नहीं और हिम्मत के साथ मनोबल बढ़ाते हुए बच्चों का, बूढ़ों का, सबका साथ साथ सत्संग करो, कीर्तन करो, योग करो, ध्यान करो, प्राणायाम करो। ये उसी लिए समय मिला है भैया। आइए, कोरोना को भगाना है, कोरोना को थकाना है तो एक काम करना है कि हम सबको अपने घर में रहना है। धन्यवाद।